Thank you to all of you कि आपने अपना कीमती समय मुझे दिया आज की इस मास्टर क्लास के लिए। Say audible in the chat box अगर मेरी वॉइस आप सभी तक प्रॉपर रूप से आ रही है तो। अगर आप तक मेरी वॉइस प्रॉपर रूप से आ रही है, say audible in the chat box. Thank you. Okay, thank you, thank you associate teams. चलिए जी, आज का जो विषय हम लेकर चल रहे हैं वो काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है अपने आप में, बिकॉज हमारे बहुत सारे साथी लास्ट की मुझे ट्रेनिंग क्लासेस याद है बखूबी रूप से कि लास्ट जब मैंने वो ट्रेनिंग क्लास दी थी तो मेरे काफी सारे साथी ये नहीं जानते थे कि कैसे डोनर कल्टीवेशन या वॉलंटियर कल्टीवेशन की जाती है। लास्ट क्लास में जो हम टॉपिक डिस्कस कर रहे थे, जहां मैंने आपको बताया था कि आप तमाम प्रकार के डोनर सर्टिफिकेट्स के माध्यम से फंडरेजिंग कर सकते हैं, गूगल फॉर्म के माध्यम से आप फंडरेजिंग ले सकते हैं, इवन देन आप अपने सर्टिफिकेट्स जारी कर सकते हैं। तो वहां पर तमाम संस्थाओं का सवाल था कि सर हमें ये चीज नहीं पता है, जबकि जो हमारे पुराने व्यूअर्स हैं या जो हमारे पुराने अटेंडीज हैं वो इस बारे में बहुत बखूबी रूप से जानते हैं कि कैसे आप ऑनलाइन रूप से एक बेहतरीन जो है फंडरेजिंग कर सकते हैं, बशर्ते सिर्फ आपको कुछ टेक्निकल स्किल्स की नॉलेज होनी चाहिए और उसके लिए आपका टेक्निकल रूप से स्किल्ड होना कोई आवश्यक नहीं है। हम जैसा कि हर बार अपनी क्लासेस में सिखाते आए हैं, आज भी मैं वही टेक्निक्स, वही ट्रिक्स और वही Tips आपको सिखाऊंगा, बिल्कुल नॉर्मल वे में, कि आप इजी वे में अपनी फंडरेजिंग कर सकें। आप इसे अपने लिए एक बेहतरीन क्राउड Funding का सोर्स बना सकते हैं। कैसे, मैं उस पर हल्का सा प्रकाश डालूंगा। आज आप अपना कोई भी प्लेज सर्टिफिकेशन किसी को देते हैं, उस सर्टिफिकेशन के लिए लोग चार्जेस पे करने के लिए तैयार हैं। आप किसी भी प्रकार का डोनर सर्टिफिकेशन देते हैं, उसके लिए लोग चार्जेस देने के लिए तैयार हैं। तो ये तमाम सर्टिफिकेशंस कैसे दिए जाएं, कैसे उनसे डोनेट, Donation जो है कलेक्ट किया जाए, एक पर्टिकुलर पर्सन को Donation देने के लिए जो है प्रमोट करना, अगर वो हमें Donation दे देता है तो ऐसे में उस तक वो संबंधित सर्टिफिकेट पहुंचाना, क्या ये सारी गतिविधियां अलग-अलग स्टेप में करी जाएंगी या कोई पर्टिकुलर एक सिंगल स्टेप है इन सभी गतिविधियों के लिए कि जहां पर हम सामने वाले व्यक्ति को अगर प्लेज दिलवानी है तो हम प्लेज दिलवा सकें, अगर हमसे, हमें उससे कोई डाटा कलेक्ट करना है हम उससे डाटा कलेक्ट कर सकें, हमें उससे किसी भी पर्टिकुलर सोशल कॉज को सपोर्ट करवाना हम उससे सपोर्ट करवा सकें। और इवन देन हम उसी एक सिंगल प्लेटफॉर्म के माध्यम से उससे Donation भी कलेक्ट कर सकें और उसी सिंगल प्लेटफॉर्म के माध्यम से हमें उसे जो भी प्रोवाइड करना है whatever there is an identity card और whether it's an donor certificate हम उसको उसी प्लेटफॉर्म के माध्यम से वो भी प्रोवाइड कर सकें। सॉरी तो क्या वास्तव में कोई ऐसा सिंगल प्लेटफॉर्म है? बिल्कुल है। जी हाँ, आप ये सारे काम एक सिंगल कमांड के साथ कर सकते हैं। बस उसके लिए चाहिए एक थोड़ी सी टेक्निकल स्किल, लेकिन उसके लिए आपका कंप्यूटर के प्रति या आ, अपनी Education के प्रति जो है टेक्निकली स्किल्ड होना बहुत जरूरी नहीं है। जनरली आपको कंप्यूटर को ऑपरेट करना आना चाहिए। आप ये सारी कलाएँ खुद से लगा सकते हैं। ध्यान रखिएगा, मैं यहाँ पर उदाहरण सिर्फ एक चीज के लिए देकर चलूँगा, क्योंकि हमारा एक लिमिटेड टाइम फ्रेम होता है जिसके अंदर हमें इंटरनल ट्रेनिंग क्लास देनी होती है। बाकी इस पर आप अलग-अलग गतिविधियों पर इस पर्टिकुलर फ्रेमिंग को आप सेट कर सकते हैं। लाइक आप अपने खुद के प्लेज सर्टिफिकेट जारी कर सकते हैं। आपने देखा होगा कि गवर्नमेंट के तमाम प्रकार के सर्टिफिकेशन जारी होते हैं, राइट। मैं एक बार आपको जल्दी से लेकर चलता हूं उन प्लेज सर्टिफिकेशंस की ओर। मैं जिनकी बात कर रहा हूं तो शायद आपको थोड़ा सा उनको समझने में और आसानी होगी। Let me share you my screen, और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको अब मेरी स्क्रीन जो है विजिबल होगी, राइट। चलिए, मैं एक वेबसाइट की बात कर रहा हूं। आपसे अनुरोध है कि आप भी उस वेबसाइट को जरूर विजिट कीजिएगा, pledge dot my G O V dot in. Let me open the, yes, control C, and मैं आपके चैट बॉक्स में आपके साथ जो है शेयर कर देता हूं इस साइट का लिंक, जिससे कि आप सभी भी इस साइट पर जो है जा सकें। अब ध्यान दीजिएगा कि गवर्नमेंट के माध्यम से हमें वो तमाम Ideas दिए गए हैं, बशर्ते हमें उसे अपने एंड पर इंप्लीमेंट करना आना चाहिए। आप इस साइट पर जब आएंगे तो आप यहां पर पाएंगे कि तमाम प्रकार के certification, pledge certification government provide कर रही है। लाइक इसके अंदर एक नो टबैको प्लेज है, वुमेन राइट्स प्लेज है, पंच प्राण प्लेज है, राइट, पंच प्रण, और रोड सेफ्टी प्लेज है। इसके अंदर आप देखेंगे स्वच्छता प्लेज, हर घर जल pledge, travel life pledge, energy conservation pledge, Khadi Mahotsavi pledge. आप देखेंगे यहाँ पर एक बहुत लंबी लिस्ट है, जिसको अगर मैं लगभग लगभग काउंट करना चाहूं तो approximately here are the four and eight, 46 अप्रोक्स अगर मैं यहाँ पर काउंट कर पाया हूँ और अगर मेरी कैलकुलेशन सही है, there are more than 46 pledge certifications. और ऐसी तमाम आबादी है, I think so हमारे एनजीओज में से, से काफी लोग हैं जिनको शायद इस प्लेज सर्टिफिकेशंस के बारे में नहीं पता था। Say me in the chat box अगर आप भी पहली बार इन प्लेज सर्टिफिकेशंस के बारे में सुन रहे हैं तो, अगर आप भी पहली बार इस पर्टिकुलर साइट के बारे में, इन सर्टिफिकेशंस के बारे में अगर सुन रहे हैं, say me in the chat box. हमारा एक बहुत बड़ा वर्ग है जिनको इन प्लेज सर्टिफिकेशंस के बारे में नहीं पता। ये सर्टिफिकेशंस आप अपने लिए, अपने वॉलंटियर्स के लिए, अपनी संस्था के लिए आप यहाँ से ड्राइव कर सकते हैं। बशर्ते एक साथ इनको ड्राइव मत कीजिएगा, जब जिसकी वैल्यू हो तब उसको आप ड्राइव करना सीखें। लाइक मैं एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ। यहाँ पर हम चलते हैं प्लेज फॉर वुमेन्स राइट। आपके सामने एक ऑप्शन है प्लेज फॉर वुमेन्स राइट। क्यों ना इस प्लेज सर्टिफिकेशन को हम अपनी संस्था के लिए, अपने वॉलंटियर्स के लिए उस दिन लें जिस दिन जो है वुमेन्स डे हो, राइट। एक हमारे पूरे देश में, विश्व भर में रोड सेफ्टी वीक मनाया जाता है, क्यों ना ये रोड सेफ्टी प्लेज उस समय ली जाए जिस समय रोड सेफ्टी वीक चल रहा हो, राइट। जो वर्ल्ड टोबैको डे है, क्यों ना उस दिन इस प्लेज सर्टिफिकेशन को लिया जाए, नो प्लेज सर्टिफिकेशन, राइट। तो यहाँ पर और आपके द्वारा दिए जाने वाले सर्टिफिकेशन में क्या सिमिलरिटीज होंगी और उसमें क्या डिसिमिलरिटीज होंगी, थोड़ा सा उनकी ओर की भी बातें कर लेते हैं। ये गवर्नमेंट सर्टिफिकेशंस हैं जिनको गवर्नमेंट आपके लिए इश्यू करती है, राइट। इन सर्टिफिकेशन के लिए किसी भी प्रकार की कोई एलिजिबिलिटी, कोई क्राइटेरिया नहीं रखा गया है। आपको अपनी कुछ जानकारी फिल करनी होती है, आपके सामने एक प्लेज आती है, आपको उस प्लेज को आप पढ़ रहे हैं नहीं पढ़ रहे कोई मतलब नहीं। जैसे ही वो प्लेज की टाइपिंग जो है, जो एनिमेशन है वो कंप्लीट होती है, आप कहते हैं कि आपने शपथ ली, आपने वहाँ क्लिक किया और आपके नाम का सर्टिफिकेशन जो है वो जनरेट होकर आ जाता है। एक छोटा सा नमूना मैं यहाँ पर आपको live दिखाता हूँ कि how this pledge certification works for us, right. मैं यहाँ पर एक नो टोबैको प्लेज वाली जो है ये शपथ, मैं इसकी ओर प्रोसीड करता हूँ। टेक ए प्लेज, हम यहाँ पर प्लेज ले रहे हैं। यहाँ से इसने पूछा कि आपका जो उपनाम है, आपका जो संबोधन है वो क्या रहेगा। जैसे लाइक हम मेंस के लिए जो है हम श्री लगाते हैं, महिलाओं के लिए हम श्रीमती लगाते हैं, बच्चियों के लिए हम कुमारी लगाते हैं, राइट। या हमारे नाम के आगे डॉक्टर लगा है, मास्टर लगा है, मिस लिखा है, अदर्स जो भी हम यूज कर रहे हैं, राइट। तो मैं यहाँ पर श्री, यहाँ पर मैं Yes, X Y Z name. ध्यान दीजिएगा, मैं यहाँ पर अपना ओरिजिनल नेम नहीं दे रहा हूँ, मैं यहाँ पर सिर्फ एक्स वाई जेड नेम दे रहा हूँ, राइट। यहाँ पर मैं पर्टिकुलर कोई भी एक डेट जो है वो ऑप्ट कर लेता हूँ और like we are here 1996, 10 July, it's your pin code. यहाँ पर हमसे पिन कोड पूछा गया है, हमने पिन कोड फिल किया तो यहाँ पर स्टेट और डिस्ट्रिक्ट जो है वो ऑटोमेटिकली फिल आउट हो गए। यहाँ पर ही हमसे कहता है कि आप अपना जो है ईमेल आईडी प्रोवाइड कीजिए। चलिए मैं यहाँ पर फिलहाल इस ईमेल आईडी को यूज कर लेता हूँ जिससे मैं फिलहाल यहाँ पर लॉग इन हूँ, राइट। चलिए, जिससे कि हमें पता लगे कि ये सर्टिफिकेशंस किस प्रकार से जो है हमारे पास जनरेट हो रहे हैं। चलिए, यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है मोबाइल नंबर, तो मैं यहाँ पर एक मोबाइल नंबर जो है वो प्रोवाइड कर देता हूँ। भाषा चयन के लिए आगे बढ़े, इसने हमसे कहा कि आप भाषा के चयन के लिए आगे बढ़े। मैं यहाँ पर भाषा को हिंदी अथवा इंग्लिश जो भी है, जो मुझे प्रेफरेबल लगे, मैं उसमें इसको सेलेक्ट करूँगा और उसके बाद रीड प्लेज पर मैं क्लिक करता हूँ। एक टाइपिंग कर्सर जो है स्टार्ट हो जाता है कि I take that I shall never use this this whatever, I shall this, I shall this, I shall this, I pledge, मैंने प्लेज ली। जैसे ही मैं यहाँ क्लिक करूँगा ये कहेगा कि आप अपना ओटीपी एंटर करें। अब ये ओटीपी आपके जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर भी आपको प्राप्त हो सकता है, जो आपका मेल आईडी है उस पर भी आपको प्राप्त हो सकता है। मेरे मोबाइल नंबर पर जो है ओटीपी रिसीव हो गया है और मैं यहाँ पर उस ओटीपी को फिल कर देता हूँ और इसको सबमिट कर देता हूँ। आप देखेंगे कि यहाँ पर एक्स वाई जेड नेम से, आप देख रहे हैं यहाँ पर एक एक्स वाई जेड नेम से मेरा सर्टिफिकेट जनरेट होकर आ गया, right. This is to certify that X Y Z has taken no tobacco pledge, right. चलिए मैं फिलहाल के लिए इस सर्टिफिकेशंस को जो है डाउनलोड कर लेता हूँ। चलिए, और send this certificate to email, मैंने अपने ईमेल पर क्लिक किया तो आप यहाँ चेक करेंगे कि मेरे आ, मेल पर भी जो है ये सर्टिफिकेशन जो है वो पहुँच चुका होगा, जबकि मैंने इसमें अपना नेम फिल नहीं किया है ओरिजिनल या जेन्युइन, राइट। और उसके बावजूद ये जो सर्टिफिकेशन है ये मुझे गवर्नमेंट ने प्रोवाइड कर दिया। यानी कि यहाँ पर इस पर्टिकुलर प्लेज की कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है। मैंने आपके सामने इस प्लेज सर्टिफिकेशन को ना पढ़ने का प्रयास किया, ना मैंने इसकी पूरी लाइनें जो है यहाँ पर पढ़ी हैं। और I think so it must be here in my email. चलिए हमें दोबारा मैं यहाँ से मेल पर जो है भेजने का प्रयास करता हूँ और फिर से देखते हैं।
कि हमारे पास ये सर्टिफिकेशन जो है इसके हिसाब से सर्टिफिकेशन मेरे मेल पर जा चुका है, लेकिन शायद या तो मैंने अपनी मेल आईडी गलत एंटर कर दी है, मे बी हो सकता है कि मैंने अपनी कोई मेल आईडी गलत एंटर कर दी हो। चलिए कोई नहीं, मेरा सिर्फ एक बताने का प्रयास था कि कैसे हम इन पर्टिकुलर Tips के माध्यम से, इन ट्रिक्स के माध्यम से भी फंडरेजिंग कर सकते हैं। अब यहाँ पर हमें किस ट्रिक का यूज करना है उसकी बात करते हैं। ये गवर्नमेंट के सर्टिफिकेशन आपने जैसा कि देखा कि इनकी कोई वैलिडिटी नहीं है, किसी भी प्रकार का सर्टिफिकेशन मैंने यहाँ पर जनरेट किया जबकि मेरा नाम मैंने वहाँ पर ओरिजिनल फिल नहीं किया, मैंने अपनी डेट ऑफ बर्थ वहाँ ओरिजिनल फिल नहीं की, और इवन then government ने ये सारी चीजें, ये सारी स्कीम्स जो हैं वो कहीं ना कहीं लोगों को एंगेज करने के लिए बनाई हुई है, राइट। कहीं ना कहीं ये दिखाना कि एक आम जन हमारे साथ इन प्रकार की तमाम गतिविधियों में जो है वो जो है इन्वॉल्व है, सिर्फ एक डाटा कलेक्शन के लिए, राइट। क्यों ना इस पर्टिकुलर जो मेथड है इसको हम फंडरेजिंग के लिए, इसको हम जो है फंडरेजिंग के लिए जो है अपने पास एक ऐसा स्ट्रक्चर तैयार करें कि हम इस सेम कंसेप्ट के माध्यम से फंडरेजिंग भी कर सकें और साथ ही साथ जो भी हमारे सपोर्टर्स होंगे, जो भी हमारे डोनर्स होंगे, जो इस माध्यम से हमें सपोर्ट कर रहे होंगे, जो इस माध्यम से हमें डोनेट कर रहे होंगे, क्यों ना हम उनसे Donation भी कलेक्ट करें और उसके बाद एक बेहतरीन सा सर्टिफिकेशन भी उनको जो है हम प्रोवाइड करें, राइट। तो चलिए उसके लिए करना क्या होता है और कैसे ये विधि आप उपयोग में लेकर आते हैं, उसके लिए हम सबसे पहले चलते हैं अपने गूगल पर। ध्यान दीजिएगा, जब इस प्रकार के आपको आ, कुछ भी डिजाइनिंग करनी होती है या इस प्रकार का कुछ भी वर्क आपको करना होता है तो आपको सबसे पहले जरूरत पड़ती है डाटा कलेक्ट करने की, यानी कि आपको पहले यूजर का जो है डाटा कलेक्ट करना होता है और यूजर का डाटा हमें कहाँ पर कलेक्ट करना होगा, गूगल फॉर्म के माध्यम से। किसके माध्यम से? Google Forms के माध्यम से। तो Google Forms को आप डायरेक्टली यहाँ से Google Forms टाइप करके भी आप जो है Search कर सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पर जहाँ पर आपकी मेल आईडी जो है लॉगिन हुई होती है वहाँ पर आपको तीन डॉट्स, ये जो नाइन डॉट्स दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ नीचे आप जाएँगे और यहाँ पर आपको मिलेगा गूगल डॉक्स।
गूगल डॉक्स में आने के बाद आपको इस थ्री मेन मेन्यू पर यहाँ क्लिक करना है और यहाँ पर आपको मिलेगा Google Docs, Google Sheet, Google Slides and Google Forms. तो आप डायरेक्टली यहाँ से भी Google Forms तक पहुँच सकते हैं। तो मैंने आपको दो विधियाँ बताई। पहली कि आप डायरेक्टली अपने ब्राउजर में Google Forms को लिखकर Search कर सकते हैं, राइट। आप डायरेक्टली Google Forms पर पहुँच सकते हैं। और दूसरी विधि मैंने आपको बताई कि आप अपने ब्राउजर में ये जो नाइन बटन्स होती हैं आपको आ, जो है, अब मुझे एग्जैक्ट मैं नहीं कह सकता मेरा लेफ्ट है या राइट है, let me check. अब आप मेरी स्क्रीन पर हैं, आपको मेरी मेल आईडी दिखाई दे रही होगी, ये जो लोगो दिख रहा है आपको, राइट। तो इस मेल आईडी के बगल में आपको ये जो नाइन डॉट्स दिख रही हैं, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको डॉक्स पर क्लिक करना है, राइट। डॉक्स पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आता है। यहाँ पर एक थ्री लाइंस के रूप में आपको मेन्यू दिखाई दे रहा है। इस मेन्यू पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आप Google Docs, Google Sheet, Google Slides और फॉर्म्स, राइट। तो यहाँ पर आप फॉर्म्स के ऑप्शन पर आकर भी डायरेक्टली फॉर्म पर पहुँच सकते हैं। ये तो हुआ गूगल फॉर्म तक पहुँचने का रास्ता कि जहाँ से हमें डाटा कलेक्शन का अपना एक प्रारूप तैयार करना है जिसके माध्यम से हम फंड रेजिंग कर सके। तो पहला काम कि हम एक ब्लैंक फॉर्म रेडी करेंगे। Let me click on the blank form. चलिए ध्यान दीजिएगा, अब इस फॉर्म का टाइटल क्या होगा। अब आप अगर कोई प्लेज ले रहे हैं तो उस प्लेज का जो टाइटल है वो आपको यहां पर डालना है, like take a pledge to support, pledge to support under privilege. मान लीजिए आप गरीब लोगों के लिए काम कर रहे हैं, आपकी एक मुहिम है जहाँ पर आप गरीब लोगों की हेल्प करते हैं, आपको उसके लिए फंड रेजिंग करनी है, तो आपका टाइटल क्या होगा? Pledge to support under privileged, right. अब प्लेज टू सपोर्ट वुमेन्स, अगर आप महिलाओं के लिए काम कर रहे हैं, pledge to support students, minorities, whatever. अब लाइक मैं यहाँ पर जो गूगल पेज बनाने जा रहा हूं, मैं डोनर चाहता हूं और किसके लिए? अभी हम सबने एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया कॉज कनेक्ट, राइट। तो मैं सोच रहा हूं कि मेरा जो कॉज कनेक्ट वाला जो पेज है वहां तक मैं लोगों को लेकर आऊं, तो मैं वहां के लिए एक पर्टिकुलर जो है एक सेक्शन तैयार करूंगा जिसके माध्यम से मैं लोगों से Donation भी कलेक्ट करूंगा और साथ साथ उनको अपने कॉज कनेक्ट वाले प्लेटफॉर्म पर भी लेकर आऊंगा, राइट। तो यहां पर मुझे उनसे प्लेज नहीं दिलवानी, मुझसे उनसे क्या लेना है, मुझे उनसे Donation लेना है, right. Donate now to support a cause. मैंने इसका एक टाइटल दे दिया। देखिए ध्यान रखिएगा, आपका टाइटल आपकी जरूरत के हिसाब से बनेगा, जैसी आपकी जरूरत वैसा आपका टाइटल। तो मैंने यहां पर एक टाइटल लिया, donate now to support a cause, एक कॉज को सपोर्ट करने के लिए डोनेट करें, राइट। ये मेरा टाइटल रेडी है। अब आप यहां पर देखेंगे, जैसे ही मैंने इस टाइटल को मेंशन किया, इसके साथ साथ यहां पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपका ये टाइटल यहां पर आपके फॉर्म के नेम के रूप में आ चुका है, राइट। चलिए जी, सबसे पहला प्रश्न, अब हम इसमें कुछ और जानकारी हमसे पूछी गई है, जैसे फॉर्म डिस्क्रिप्शन, इस फॉर्म को आप डिस्क्राइब करें, है ना, इसके बारे में आप बता सकते हैं कि भाई ये आपने फॉर्म किस लिए कलेक्ट किया है। मैं फॉर्म डिस्क्रिप्शन इसमें क्या लिखूं, बड़ा बेचीदा सवाल कि मैं इसमें फॉर्म का डिस्क्रिप्शन क्या लिखूं। भाई मैंने एक पोर्टल बनाया है कॉज कनेक्ट का, जो कि एक फंडरेजिंग पोर्टल है। मुझे डोनर से, मुझे डोनर्स को वहां तक लेके आना है, उसके लिए मैंने सारा गणित लगा रहा हूं। क्या मैं उसमें ये लिखूंगा? नहीं ना, कि मैंने एक पोर्टल बनाया है, वहां तक ले जाने के लिए मैंने ये सारा गणित लगा रहा हूं आप लोगों को वहां ले जाने के लिए, क्या मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर ही लिखूंगा? नहीं, यहां पर मुझे कुछ प्री डिफाइंड, कुछ प्रोफेशनल वर्ड्स का यूज करना होगा। ऑब्वियस सी बात है, सब लोग ना तो इंग्लिश के अंदर उतने परफेक्ट होते हैं, ना हिंदी के अंदर परफेक्ट होते हैं, राइट। तो अगर आप हिंदी के अंदर परफेक्ट नहीं है, आप हिंदी में ड्राइव करवा लीजिएगा। अगर आप इंग्लिश में परफेक्ट नहीं है तो आप इंग्लिश में ड्राइव करवा लीजिएगा। अब इसका आइडिया हम किससे लेंगे? चैट जीपीटी से लेते हैं आइडिया जल्दी से। चलिए मैं यहाँ पर जो बाकी के मेरे एडिशनल जो खुले हुए हैं टैब्स हैं, मैं उनको बंद कर देता हूं और हम जल्दी से चलते हैं चैट जीपीटी पर। आ गए हम चैट जीपीटी पर, राइट। अब मैं इसे अपनी प्रॉब्लम शेयर करूंगा कि मेरे सामने एक्चुअल में प्रॉब्लम आई क्या है, मुझे उसमें क्या लिखना चाहिए। चलिए करते हैं ट्राई और देखते हैं हमारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देता है नहीं देता। आ, मैं एक फंड रेजिंग गूगल फॉर्म रेडी करना चाहता हूँ। जैसे आप अपने मोबाइल में टाइप करते हैं, राइट। ये मैं इंग्लिश यूज कर रहा हूँ, ना तो ये इंग्लिश है ना हिंदी है, मैं यहाँ पर इंग्लिश यूज कर रहा हूँ, राइट। जिसके माध्यम से मैं अपने डोनर्स या ऑडियंस Donation कलेक्ट करते हुए एक सर्टिफिकेट, एक डोनर सर्टिफिकेट प्रोवाइड करूँगा। काइंडली, काइंडली नहीं, कृपया, सॉरी, इस पेज का ये हमारा फॉर्म टाइटल, राइट, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। इस पेज का टाइटल मैंने ये दिया है। मुझे इस पेज के बारे में, सॉरी, गूगल फॉर्म का डिस्क्रिप्शन चाहिए। मैंने जनरली जिस भाषा में मैं बता सकता था, इसने, मैंने उसको इस भाषा में बताया और उसी भाषा में इसने मुझे जवाब भी दिया। देखिए, देखिए जवाब क्या है। आपका स्वागत है हमारे donate now to support a cause Google form page पर। इस फॉर्म के माध्यम से आप एक प्रक्रिया में हमारे साथ, हमारे समर्थन में हिस्सा ले सकते हैं और हमारे कार्यक्रमों को सहायक बना सकते हैं। आपकी एक छोटी सी सहायता भी हमारे लिए बहुत मान्य, मायने रखती है। जब एक, जब आप डोनेट करते हैं तो आप हमारे समर्पित वॉलेंटियर्स और हमारे सेवाओं को आगे बढ़ाने का अवसर देते हैं। इसके अलावा हर एक Donation से आप हमारे नए प्रोजेक्ट और सामाजिक कार्यक्रमों के लिए भी प्रोत्साहन प्र, प्रदान करते हैं। चलिए, मुझे नहीं लग रहा कि इस लैंग्वेज को मैं वहाँ गूगल फॉर्म पे यूज करूँ, तो मैं यहाँ पर इसको चाहूँगा कि मैं इससे ये इंग्लिश में लूँ, प्रॉपर इंग्लिश में, है ना। Kindly draft the above description in English language. चलिए, मैंने इससे कहा कि जो अबाउट डिस्क्रिप्शन है आप मुझे जो है इंग्लिश लैंग्वेज में दे दीजिए। इसने मुझे यही चीज इंग्लिश लैंग्वेज में प्रोवाइड कर दी। Thank you for visiting our donate now to support a cause Google form. Through this form you can participate in supporting our initiative programs. Even a small contribution from your means a lot to us. When you donate, you empower our dedicated volunteers and further our services. Uh, additionally, your donations provide encouragement for our new projects and social programs. Upon completing this process, we will provide you the donor certificate as a token of appreciation of your dedication support. Thank you. चलिए, मैंने इस डिस्क्रिप्शन को कॉपी किया और यहां पर मैंने इसको पेस्ट कर दिया और यहां पर मैंने साथ-साथ जो चीजें मेन थी मैंने उसको बोल्ड कर दिया अपने जो है बेटर प्रेजेंटेशन के लिए कि जब कोई भी डोनर इस पेज तक आएगा तो उसको एक बेटर प्रेजेंटेशन फील हो मेरी ओर से इस पर्टिकुलर पेज की। तो मैंने इसको जो है रेडी कर दिया है, राइट। अब यहां पर हमारा सबसे पहला जो प्रश्न होता है वो क्या होता है, सामने वाले से हम उसका नाम पूछते हैं ना, your complete name. अब ये जो प्रश्न बनेंगे ये सभी प्रश्न मेरी जरूरत के अनुसार बनेंगे। मुझे इस व्यक्ति से, इस डोनर से, इस सपोर्टर से जो जो डाटा चाहिए मैं वो वो इससे आस्क करता रहूंगा और जो भी पर्टिकुलर सेक्शन कंपलसरी है मैं यहां पर रिक्वायर्ड को जो है चेक करता रहूंगा, जिससे कि बिना इसको फिल किए वो आगे नहीं बढ़ सकता, राइट। अब देखिएगा मैं इस फॉर्म से ही Donation भी लूंगा उससे और इसी फॉर्म के माध्यम से मैं उसको सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड कर दूंगा, राइट। कैसे करेंगे हम इन चीजों को, मैं जल्दी से इस फॉर्म को रफली कुछ ड्राइव, अ, जो है ड्राफ्ट कर लेता हूं। चलिए जी, मैंने उससे उसका नाम पूछ लिया और ऐड क्वेश्चन, चलिए जी मैं यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन यूज कर लेता हूं। Do you want to support any social cause?
as our charity member? मैंने इससे ये प्रश्न पूछ लिया। यहाँ पर मैं चॉइस दे देता हूँ यस एंड नो, राइट। अब ध्यान दीजिएगा, सामने वाले ने मुझे जो भी जवाब दिया होगा मुझे उसके हिसाब से भी आगे बढ़ना है, राइट। अब यहाँ पर इसको भी मैं रिक्वायर्ड कर देता हूँ। फिर एक प्रश्न हम ऐड करते हैं, या अब हम एक काम करते हैं, यहाँ पर मैं दो सेक्शंस को लेकर आता हूँ। ये दो सेक्शंस कैसे रहेंगे? अगर उसका जवाब यस है तो मुझे उससे Donation चाहिए, राइट। मैं यहाँ पर इस प्रश्न पे वापस आता हूँ और बीच में सेक्शन ऐड करता हूँ। इस सेक्शन के अंदर मेरे पास अब आ गया सेक्शन टू। यहाँ पर मैं इससे एक प्रश्न पूछता हूँ फिर से, how would you like to make your Donation? आप अपना Donation कैसे करना पसंद करेंगे? यहाँ पर मैं इसको जो है, सॉरी, यहाँ पर हमें सेक्शन का नाम बता रहा था। चलिए मैं पहले प्रश्न को ऐड कर लेता हूँ, राइट। और यहाँ पर मैं ऑप्शन दे देता हूँ इसको ऑनलाइन एंड ऑफलाइन। चलिए कंपलसरी कर देते हैं। मैंने यहाँ पर सेक्शन टाइटल कर देते हैं हम Donation कंफर्मेशन। मैं इस सेक्शन का नाम दे देता हूँ Donation कंफर्मेशन। और इसके अंदर मैंने एक प्रश्न पूछा है कि आप कैसे डोनेट करना पसंद करेंगे, ऑनलाइन या ऑफलाइन। फिर से एक सेक्शन ऐड कर देता हूँ क्योंकि यहाँ पर सामने वाले के दो जवाब हो सकते हैं, राइट। देखिए यहाँ पर जो जवाब है हमारे पास यस और नो का है, उसके बाद हमारी गतिविधियाँ चेंज हो जाएँगी। देखिए अगर वो व्यक्ति कहता है कि मैं आपके चैरिटी या सोशल कॉज को as a charity member support करना नहीं चाहता हूँ, तो क्या मैं उससे Donation के बारे में पूछ सकता हूँ? मुझे जवाब दीजिए। मैंने सामने वाले से पूछा कि क्या आप हमारे चैरिटी कैंपेन्स को सपोर्ट करना चाहते हैं, उसने जवाब दिया नहीं, तो क्या मैं उससे पूछूँगा कि आप Donation कैसे करेंगे, ऑनलाइन या ऑफलाइन? कैसा होगा? संभव है ऐसा? नहीं के जवाब में क्या यह संभव है? नहीं है, राइट। अगर वो हाँ का जवाब देता है तो वो सेक्शन टू पर आए, अगर वो नहीं का जवाब देता है तो जो है वो बाहर का बाहर रह जाए, राइट। अब इसको कैसे हमें प्रोसेस में लेकर आना होता है, ध्यान दीजिएगा।
हमने यहाँ पर पहले सेक्शन पे हम वर्क कर रहे हैं यस पर। अगर ये यस का जवाब देता है तो वो सेक्शन टू पर आएगा, जहाँ हमसे पूछेंगे कि वो कैसे Donation देगा, ऑनलाइन या ऑफलाइन। अब यहाँ से फिर दो जवाब तय हो गए उसके। हो सकता है वो ऑनलाइन के लिए हाँ करे, हो सकता है वो ऑफलाइन के लिए हाँ करे। तो हम फिर से एक सेक्शन ऐड करेंगे यहाँ पर आने के बाद। और ध्यान रखिएगा, ये सारे प्रश्न अभी तक हम जो है वो कंपलसरी रिक्वायर्ड करते जा रहे हैं, राइट। इनको, इनका जवाब दिए वो आगे, दिए बिना आगे नहीं बढ़ पाएगा, राइट। अब यहाँ पर इस सेक्शन का हम टाइटल डालते हैं फॉर ऑनलाइन पेमेंट्स। मैंने सेक्शन का नाम रख दिया for online payments, right. Description I think, I don't think so कि यहाँ पर जरूरी है। मैं यहाँ पर जो डिटेल्स हैं वो यहाँ पर शो आउट करवा देता हूँ। क्या डिटेल्स मुझे चाहिए। यहाँ पर हम सबसे पहले बात कर रहे हैं फॉर ऑनलाइन पेमेंट्स। मुझे उससे ऑनलाइन पेमेंट्स लेनी है। क्या जरूरी होगा मेरे लिए ऑनलाइन पेमेंट के लिए? क्या जरूरी होता है भाई, जल्दी से बताइए मुझे। अगर मुझे उससे ऑनलाइन पेमेंट लेनी है तो मेरे लिए क्या जरूरी है? पेमेंट गेटवे, चलिए जी एक ऑप्शन ही हो गया। दूसरा, कोई online link, QR code, very good, right. यानी कि हमारा फोन पे, गूगल पे, पेटीएम या कोई क्यूआर कोड, राइट, कोई यूपीआई आईडी, यही सब चाहिए। बैंक डिटेल, ये भी ऑनलाइन प्रोसीजर में ही आती है, राइट। चलिए जी, मैं थोड़ा सा इसको और मॉडिफाई करता हूँ क्योंकि सारे ही मोड्स जो हैं वो ऑनलाइन में आते हैं। मैं यहाँ पर इसको ऑफलाइन जो है इसको ऑनलाइन रहने देता हूँ और यहाँ पर मैं कर देता हूँ थ्रू यूपीआई और यहाँ कर देता हूँ थ्रू वायर ट्रांसफर, राइट, या ऑनलाइन पेमेंट भी कर सकता हूँ मैं यहाँ पर। वो अपने ऊपर है कि मैं इसको किस समझ के हिसाब से जो है ड्राइव करूँ, क्योंकि ऑफलाइन का हमारे पास बहुत ही कम विकल्प हो पाता है। ऑफलाइन का मतलब है सामने वाला व्यक्ति हमें विजिट करके पेमेंट करेगा या हमें जो है ऑफलाइन माध्यम से जो है वो अपना चेक जो है जो है डिस्पैच कर रहा है वहाँ से, तो एक वो ऑप्शन हो सकता है। तो ऑफलाइन का तो शायद यहाँ पर वैल्यू नहीं बन रही, तो हमने एक थ्रू वायर ट्रांसफर लिखा, राइट, और एक थ्रू हमने यूपीआई लिखा। मैं एक बार आ, दोनों को जो है यहाँ पर मर्ज करके देख लेता हूँ। थ्रू वायर ट्रांसफर के अंदर हम यहाँ पर डिस्क्रिप्शन देंगे किसका, अपनी बैंक डिटेल्स का, राइट। तो मैं यहाँ पर bank name, right, branch, account holder यानी कि बैंक के अंदर जो बेनिफिशियरी नेम होता है, राइट, यहाँ पर मैं आईएफएससी कोड को मेंशन करूँगा, राइट। नहीं ठीक था वैसे हमारा, चलिए अब चलने देते हैं, जो हम लिख चुके लिख चुके, ठीक है। थ्रू वायर ट्रांसफर में हमने क्या किया, अपनी बैंक की डिटेल्स यहाँ पर प्रोवाइड कर दी, और थ्रू इसके अलावा हम यहाँ पर चलिए मैंने यहाँ पर जो भी मेरा पेमेंट गेटवे था उसके बारे में भी मैंने यहाँ पर मेंशन कर दिया कि या फिर आप नीचे दिए गए लिंक पर भी क्लिक करके जो है आप पे कर सकते। तो मैंने यहाँ पर कोई भी मेरा जो है राजर पे का लिंक, मैंने एक राजर पे पेज लिंक बनाया और मैंने उसका जो लिंक है वो यहाँ पर शेयर कर दिया। चलिए मान लेते हैं कि हमने यहाँ पर जो है राजर पे का पेमेंट लिंक या पेज लिंक बना दिया है। चलिए ये हमारा सेक्शन थ्री हुआ। अब थ्रू वायर ट्रांसफर को हम पूरा कर चुके हैं, अब थ्रू यूपीआई की बात करते हैं। तो मैं यहाँ पर सेक्शन फोर ड्राइव करता हूँ, फिर से एक सेक्शन बनाते हैं, सेक्शन थ्री यहाँ पर आने के बाद सेक्शन फोर, राइट, और यहाँ पर हम मेंशन कर देते हैं थ्रू यूपीआई, राइट। हमारा टाइटल क्या, थ्रू यूपीआई। अब यहाँ पर मुझे जरूरत पड़ सकती है एक बाकायदा जो है एक फॉर्म की, और एक प्रश्न की हाँ हमें बिल्कुल जरूरत पड़ेगी यहाँ पर। You may donate us through Google Pay, PhonePe, Paytm, जो भी मुझे यहाँ पर पता है मैंने वो सारी चीजें मेंशन कर दी। इसके साथ साथ मैंने यहाँ पर मैंने ये दो चीजें यहाँ पर मेंशन की ही की। इसके साथ साथ मैंने यहाँ पर एक, देखेंगे आप यहाँ पर एक अटैचमेंट का ऑप्शन होता है, इस अटैचमेंट पर मैं गया और यहाँ पर अपलोड सेक्शन पर गया और मेरा जो भी कोई क्यूआर होगा, राइट, मैंने यहाँ पर वो क्यूआर भी अटैच कर दिया। क्या किया मैंने यहाँ पर अपना क्यूआर भी अटैच कर दिया। मैं चाहूँ तो इसको अपनी जरूरत के अनुसार जो है छोटा बड़ा कर सकूँगा यहाँ पर। चलिए फिलहाल आ, हो सकता है ये इसको ना ले रहा हो। चलिए और यहाँ पर हमने मेंशन कर दिया नोट के रूप में, kindly attach the kindly attach the payment screenshot below, right. मैंने यहाँ पर यह भी मेंशन कर दिया कि भाई आप जब पेमेंट करें तो नीचे जो है आप फाइल को अटैच कर दें। मैंने मैं सिर्फ इसके लिए किया क्या, यहाँ पर ही जो सेक्शंस हमें दिए जाते थे, multiple choice, check box, paragraph, short answer, यहाँ पर मैंने इसको फाइल अपलोड पर क्लिक करवाया और यहाँ पर हमें बताया गया कि भाई आप किसी भी प्रकार की स्पेसिफिक फाइल को यहाँ पर जो है आप परमिशन कर सकते हैं, जैसे पीडीएफ, या तो वो अपने स्क्रीनशॉट को पीडीएफ में सेव करेगा या फिर उसको जेपीजी में लेगा, राइट। तो पीडीएफ और इमेज के लिए मैंने यहाँ पर जो है ऑप्शन को टिक कर दिया है। मैक्सिमम साइज़ दस MB, number of maximum files one कर दिया मैंने इसको, और मैंने इसको एज इट इज छोड़ दिया, राइट। चलिए जी, अब आते हैं यहाँ पर सेक्शन थ्री पर। यहाँ भी हमें एक सुधार की आवश्यकता है। क्या अगर उसने वायर ट्रांसफर किया है, बैंक से ट्रांसफर किया है, तो प्रूफ तो हमें यहाँ भी उससे चाहिए। क्या करेंगे, एक क्वेश्चन ऐड कर देते हैं। क्या ऐड कर देते हैं, Kindly deposit your donation to NGO directly through bank. मैंने यहां पर मेंशन किया कि आप अपना through bank account details provided above and attach the payment slip below, right. मैंने यहां भी क्या किया, एक ट्रिक लगा दी कि मैं यहां तो उससे इस अकाउंट पर जो है पेमेंट कराऊंगा, और ये जो मैंने प्रश्न के नाम पर ये चीज ऐड की है इसको रिक्वायर्ड कर देता हूं साथ साथ। यहां ध्यान दीजिएगा, जैसे कि मैं इसको रिक्वायर्ड कर पाया नहीं कर पाया मुझे याद नहीं है। यहां पर मैंने इसको रिक्वायर कर दिया है, राइट, और यहां पर आ, हमने इसको रिक्वायर्ड कर दिया है, और यहां पर मैं इसको फाइल अपलोड पर सेट कर देता हूं। चलिए स्पेसिफिक फाइल को अरेंज कर देता हूं, पीडीएफ या इमेज। अब ध्यान दीजिएगा, हमारे पास सेक्शन क्या बने हैं, पहले शुरू से समझते हैं, वापस आते हैं शुरू से। जब भी आप अपने इस आ, जो है इस प्रकार के किसी भी आ, अपने एक सेटिंग्स को आप जब रेडी कर रहे होते हैं तो उसको एक बार रिवीजन लेना बहुत जरूरी है। कैसा रिवीजन? सामने वाला हमारे पेज पर आएगा, उसे donate now to support a social cause का एक मैसेज मिलेगा, इस पेज के बारे में पता लगेगा। हमने उससे उसका नाम पूछा है, हमने उससे पूछा है कि क्या वो हमारे सोशल कॉज को सपोर्ट करना चाहता है। अगर उसने यस जवाब देगा या फिर नो जवाब देगा, यस की स्थिति में क्या होगा, हम उसको सेक्शन टू पर लेकर आएंगे, जहां पर हम उससे पूछेंगे कि Donation वो कैसे करेगा, थ्रू वायर ट्रांसफर या थ्रू यूपीआई, राइट। तो पहले मैं इसको सेट करूं कि इस प्रश्न के बाद ये सेक्शन टू पर जाए। क्या करता हूं मैं यहां पर, go to section based on answer, मैं इस ऑप्शन को लूंगा और यहां पर अगर उसका आंसर यस है तो मैं इसको कहां लेके जाऊंगा, go to section two. Clear है, सेट कर दिया मैंने।
सेट कर दिया मैंने कि अगर उसका जवाब यस है तो वो कहाँ जाएगा? सेक्शन टू पर। चलिए जी, अब वो सेक्शन टू पर आ गया। यहाँ भी मैंने एक सवाल पूछा था, भैया वायर ट्रांसफ़र करोगे, यूपीआई करोगे? अगर वो वायर ट्रांसफ़र का नाम लेता है, फिर से मुझे यहाँ कंडीशन लगानी पड़ेगी। क्या कंडीशन रहेगी कि अगर go to section based on answer, अगर वो थ्रू वायर ट्रांसफ़र कहता है तो वो जाएगा किस पर? सेक्शन थ्री पर, थ्रू वायर ट्रांसफ़र पर। अगर वो थ्रू यूपीआई कहता है तो यूपीआई वाला कहाँ पर है? सेक्शन फोर में। चलिए जी, सेट कर देते हैं, सेक्शन फोर पे जाएगा, राइट। अगर उसका जवाब वायर ट्रांसफ़र था वो सेक्शन थ्री पर आ गया, राइट, टू के बाद थ्री पर आ गया। अगर उसका जवाब यूपीआई था तो वो फोर पर आ गया। चलिए जी, यहाँ तक तो सेट हो गया। अगर उसने जवाब नहीं दिया था तो क्या होगा? यहाँ हम सेट करके आए ना, अगर उसने जवाब नहीं दिया तो उसका क्या होगा? एक सेक्शन और बनाते हैं। क्या बनाएँगे हम यहाँ पर? फिर से एक सेक्शन ऐड करेंगे। कहाँ गया भाई सेक्शन? ओहो, section five, three of six, two of six. Let me delete these sections. Section through donation confirmation हो गया, वायर ट्रांसफर हो गया, थ्रू यूपीआई हो गया, और यूपीआई के बाद हमने ये वाला प्रश्न इससे लिया था, और इसके बाद रिक्वायर्ड हमने इसको करा। अब हम सेक्शन ऐड करेंगे, राइट। आ गया सेक्शन फाइव। यहाँ पर thank you for your response, we are still waiting for your support. मैंने एक सेक्शन बनाया जिसमें मैंने उसके रिस्पॉन्स के लिए उसको thank you कहा और उसको जताया कि मैं फिर भी उसके रिस्पॉन्स, उसके सपोर्ट का इंतजार कर रहा हूँ, right. You can find our different social activities and charity works by visiting us on, मैंने यहाँ पर अपनी वेबसाइट पर उसको रिडायरेक्ट करवा दिया। कहाँ पर? कॉज कनेक्ट डॉट इन। चलिए जी, अब मैंने क्या किया, मैंने उसको एक सेक्शन बनाया यहाँ पर सेक्शन फाइव के रूप में, जिसपे मैंने अगर वो ना का जवाब दे तब भी मैं उसको कहूँ कि भैया हमें आपका फिर भी इंतजार रहेगा और आप हमारे सोशल कॉजेस को हमारी वेबसाइट से चेक कर सकते हैं। That's it. क्या किया, सेक्शन यहाँ पर जैसे इसका नो का जवाब था, continue to section five, continue to section five किया इसको, एंड दैट्स इट। सेट हुआ, से यस और नो, सेट हुआ। वापस रिवाइज करें एक बार जल्दी से। यहाँ पर हमने उससे उसका पूरा नाम पूछा, नाम पूछने के बाद हमने उससे पूछा कि क्या वो हमारे सोशल कोज को सपोर्ट करना चाहता है। अगर वो यस का जवाब देगा वो सेक्शन दो पर जाएगा, अगर वो नो का जवाब देगा, नहीं मना कर देगा, तो हम डायरेक्टली कहाँ भेज रहे हैं उसको, सेक्शन फाइव पर। चेक कर लेते हैं सेक्शन फाइव क्या है। Thank you for your response, हमें आपके जो है रिस्पॉन्स का अभी भी इंतजार रहेगा, हमें आपके सपोर्ट का इंतजार। आप हमारे सोशल कार्यों के बारे में, हमारे सामाजिक कार्यों के बारे में या हमारी सेवाओं के बारे में और अधिक जानकारी के लिए हमें विजिट करें। लैंग्वेज आपकी होगी, आप हिंदी में टाइप कीजिए, यहाँ पर आके पेस्ट कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, राइट। चलिए जी, वो हाँ का जवाब देगा तो सेक्शन दो पर जाएगा। सेक्शन दो क्या है, क्या आप Donation किस प्रकार से देना पसंद करेंगे, थ्रू वायर ट्रांसफर या यूपीआई। अगर वो वायर ट्रांसफर का नाम लेगा तो वो कहाँ जा रहा है हमारे पास, सेक्शन थ्री पर। चलिए जी, वो सेक्शन थ्री पर आ जाएगा। अगर वो यूपीआई का नाम ले रहा है तो कहाँ जाएगा, सेक्शन फोर पर। चलिए जी, ये बात भी सेट हो गई। अब यहाँ पर सेक्शन थ्री पर जो व्यक्ति है, ध्यान दीजिएगा, सेक्शन थ्री पर जो व्यक्ति है अगर ये पेमेंट कर देता है, सेक्शन थ्री वाला व्यक्ति यहाँ पर पेमेंट कर देता है और लिंक को अटैच कर देता है, तो क्या होगा, after section three continue to next section नहीं आएगा। यहाँ पर हम क्या करेंगे, submit form. After section three क्या हो जाएगा, फॉर्म सबमिट हो जाएगा। उसने तीन पर आया, ब्रांच भी डिटेल से पेमेंट उसने की, यहाँ पर हमें स्लिप पहुंचाई, तो वो डायरेक्टली सबमिट फॉर्म पर चला जाएगा। चौथे में क्या होगा, अगर उसने यूपीआई से पेमेंट की है और वो देखिए, क्योंकि वो यहाँ पेमेंट कर चुका है, अगर वो तीसरे के बाद चौथे सेक्शन पे आएगा, वो कहेगा यार क्या मजाक है, आपने बैंक से पेमेंट ले ली, फिर मुझे यूपीआई का ऑप्शन भी बता रहे हो वापस, है ना। तो हमने क्या किया, तीन वाले को जैसे ही उसने कंप्लीट किया वो सबमिट फॉर्म पे चला जाएगा। फोर वाले ने अगर यूपीआई से पेमेंट कर दी और स्लिप अटैच कर दी है तो वो क्या करेगा, नेक्स्ट सेक्शन यहाँ पर नहीं जाएगा, क्योंकि वो पैसा दे चुका है। यहाँ पर हम उससे ये थोड़े कहना है कि thank you for your response, we are still waiting. अरे यार वो डोनेट कर चुका है, तो हम कहाँ पर लेके जाएँगे उसको, सबमिट फॉर्म पर। सेटिंग ओके हो गई, से now okay. अगर आपको कंफर्म हो गया है कि अब सेटिंग ओके हो गई है तो जल्दी से, अगर आप मेंटली यहाँ मौजूद हैं तो आप समझ गए होंगे कि मैं इस ग्राफिक्स को कहाँ लेकर गया हूँ और इसको मैंने कैसे रेडी किया, राइट। चलिए एक बार जल्दी से इसका प्रीव्यू चेक कर लेते हैं। प्रीव्यू पे हमने क्लिक किया, हमारे सामने एक फॉर्म आया है। चलिए जल्दी से हम इसको फिल करने का प्रयास करते हैं। ट्राई वन, ये मेरा वन ट्राई है, फर्स्ट ट्राई है। Do you want to support any social cause of our charity member? मैंने क्या जवाब दिया, नो। नेक्स्ट करते हैं। इसने कहा thank you for your response, we are still waiting for your support, you can find our different social causes on while visiting on this. Submit, खत्म, डन हो गया, डन है। Say done in the chat box. अगर एक केस डन है आपका तो say done in the chat box, जल्दी से, टाइम बहुत कम है सर, जल्दी से जवाब दीजिए। अब सेकंड केस देखते हैं, सेकंड केस देखते हैं, सेकंड पोजीशन देखते हैं। Right, your complete name, testing two, मैं टेस्टिंग टू कर रहा हूँ। यहाँ पर मैंने उससे कहा यस, जैसे ही मैंने उससे यस कहा, नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं, वो कहता है कि आप कैसे Donation देना चाहेंगे। मैं यहाँ पर दो ऑप्शन है मेरे पास, थ्रू वायर ट्रांसफर क्लिक करता हूँ, नेक्स्ट करता हूँ। वायर ट्रांसफर में मुझे इसने बैंक की डिटेल दिखाई, राइट। मैंने इसको बैंक की डिटेल के माध्यम से जो भी मुझे देना था मैंने इसको दिया, और देने के बाद मान लेते हैं कि मैंने यहाँ पर कोई स्लिप जो है अटैच कर दी, राइट, और इसको सबमिट किया। अब देखते हैं ये कहाँ लेकर जा रहा है हमें। Your response has been recorded, right. चलिए इसको बाद में ठीक करें क्योंकि सामने वाला हमें Donation दे चुका है यार, इतना सा मैसेज आया उसके पास, है ना। इसको ठीक करेंगे, कोई दिक्कत नहीं। नोट डाउन कर लेते हैं, कहाँ डाउन कर लेते हैं कि हमें इसको आगे करेक्ट करना है, राइट। चलिए अब आते हैं फिर से टेस्टिंग नंबर थ्री पर। ये ओके हो गई भाई, जैसे ही हमने पेमेंट की, स्लिप लगाई, पर्चा दर्ज होगा, डन हो गया फिर से। चलिए जी, पोजीशन थ्री, पोजीशन थ्री क्या कहती है? हमने फिर से टेस्टिंग थ्री की। Do you want to support our social cause? Yes. Next किया, इसने पूछा वायर ट्रांसफर या यूपीआई, मैंने अब की बार यूपीआई कहा। नेक्स्ट चलते हैं, इसने हमें यूपीआई की डिटेल दिखाई, हमने जो भी देना था वो हमने दिया और उसकी एक जो है स्लिप हमने इसके पास जो है वो अटैच कर दी और हमने इसको सबमिट कर दिया। Right, your response has been recorded, बस इतना सा मैसेज है। चलिए जी, यानी कि हमारा जो पैटर्न वर्क है वो एग्जैक्ट काम कर रहा है। यस की पोजीशन में भी, नो की पोजीशन में भी। यस के अंदर हम वायर ट्रांसफर कर रहे हैं तो भी, और अगर हम ऑनलाइन यूपीआई यूज कर रहे हैं तो भी, यानी कि बाकी सारी सेट है, लेकिन ये जो लास्ट रिस्पॉन्स है थोड़ा सा यहाँ मजा नहीं आया, राइट। कोई दिक्कत नहीं, यही तो वर्क करना है। अब क्या करना है अब हमें जल्दी से, अब चलते हैं हम सेटिंग्स पर। सेटिंग्स पर चलते हैं और यहाँ पर रिस्पॉन्सेस के अंदर चलते हैं। यहाँ पर कहता है कि collect email address verified, allow respond, send responder copy. आप सामने वाले को कॉपी भेजना चाहते हैं, है ना, व्हेन रिक्वेस्टेड, अगर वो मांगे तो बिल्कुल दीजिए। रिस्पॉन्स को एडिट करना चाहेंगे आप, इसको यस नो अपनी इच्छा के हिसाब से कर सकते हैं। एक व्यक्ति कितनी बार जो है रिस्पॉन्ड कर सकता है ये आपके ऊपर है, आप कितनी बार रिस्पॉन्स लेना चाहते हैं उससे, राइट। तो ये पर्टिकुलर जो है यहाँ पर कुछ सेटिंग्स दी हुई हैं आपको, इन सेटिंग्स को आप जो है चेक कर सकते हैं। मुझे मेन जो यहाँ पर आ, करना था वो क्या था, इस सेटिंग के अंदर ध्यान दीजिएगा, प्रेजेंटेशन में आते हैं और यहाँ पर हमारा एक मैसेज है, confirmation message, your response has been recorded. यही आ रहा था ना हमारे पास, यही आ रहा था ना वहाँ पर लास्ट में, your response has been recorded. मुझे इसको पसंद नहीं था, मुझे ये पसंद नहीं था, मैं यहाँ पर इसको चेंज कर देता हूँ, right. Thank you for your donation, right, thank you for your donation. अब मैंने उसको आईडी कार्ड दिया है, डोनर आईडी कार्ड दिया है, या मैंने उसको जो है डोनर सर्टिफिकेट दिया है, ये मेरे ऊपर है, राइट। तो मैं यहाँ पर उसको मेंशन करूँगा, your donor certificate have been mailed to you on your respect, uh, have been sent to you through email, right? Thank you for your donation.
और भी जो मुझे लाइनें ऐड करनी है, मैं यहाँ पर लाइन ऐड कर सकता हूँ। भाई आपका एक छोटा सा Donation एक बहुत बड़ा चेंज लेकर आता, व्हाटएवर जो भी मुझे यहाँ पर लिखना था, राइट। हम्म, मैं यहाँ पर ये रहा, even a small contribution from you means a lot. Yes, मान लीजिए मैं यहाँ पर एक लाइन ये ऐड कर देता हूँ, कॉपी कर लेते हैं और मैं यहाँ पर एक लाइन और बढ़ा देता हूँ, थोड़ा सा सामने वाले को सुनने में अच्छा लगेगा, राइट। मैंने यहाँ पर ये रिस्पॉन्स के अंदर लाइनें बढ़ा दी, राइट, और इसको मैंने सेट कर दिया। चलिए तीन रिस्पॉन्स आए हुए, टेस्टिंग वन, टेस्टिंग टू के, राइट। चलिए जी, एक आप चाहें वापस तो एक ट्राई फिर से ले सकते हैं कि आ, उसके पास क्या रिस्पॉन्स आएगा। एक ट्राई दे देता हूं मैं यहाँ पर आपको। मैं यहाँ पर टेस्टिंग फोर करता हूं, yes, next, through UPI, next. मान लीजिए मैंने यहाँ पर उसको स्कैन करके पेमेंट कर दी और एक फाइल मैं यहाँ पर ऐड कर देता हूँ, राइट। एक को टेस्ट कर लेंगे, हमारा ऑटोमेटिकली सब टेस्ट हो जाएगा क्योंकि सबमिट होने के बाद तो वहीं रिस्पॉन्स पर ही हमारे, राइट। चलिए जी, thank you, your response has been recorded. नहीं हुआ भाई, हमारा चेंज नहीं हुआ, राइट। चेक करते हैं कि हमने कहां पर गलती छोड़ दी। सेव करना भूल गए हम, राइट। हमने यहां पर अभी सेव का बटन नहीं दबाया था। वापस चलते हैं, recorded, testing five, yes, next, through UPI, next, यहां पर ऐड फाइल और ब्राउज के अंदर हम यहां पर करते हैं कुछ भी और सबमिट करते हैं। अब देखते हैं क्या रिस्पॉन्स आ रहा है हमारे पास। Yes, thank you for your donation. When you donate, you empower our dedicated volunteers and further our services. Your donor certificate have been sent to you through mail. अब हमने इससे कह तो दिया कि भैया मेल चला गया है और उस पर सर्टिफिकेट भी पहुंच गया है, लेकिन अभी वास्तव में क्या हमने कोई सर्टिफिकेट लगाया है यहां पर? से यस और नो जल्दी से। क्या अभी तक हमने कोई सर्टिफिकेट एड ऑन किया है यहां पर? यस और नो? नहीं किया ना। चलिए आप उसकी सेटिंग भी चेक कर लेते हैं जल्दी से। ध्यान दीजिएगा, अब इस फॉर्म के माध्यम से मुझे अगर किसी को सर्टिफिकेट प्रोवाइड करना है तो उसके लिए मुझे क्या करना होता है, ध्यान दीजिएगा। अब हमें जरूरत पड़ेगी यहां पर एक एड ऑन की। किसकी जरूरत पड़ेगी यहां पर हमें? एक एड ऑन की। उसके लिए यहां पर आपको क्लिक करना है इस थ्री डॉट्स पर।
इन थ्री डॉट्स पर यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा गेट एड ऑन। हमें इस गेट एड ऑन पर क्लिक करना है। आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आएगा। लेट इट बी कंप्लीट। और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा सर्टिफाई एम, विजिबल है सर्टिफाई एम। और मैं यहाँ पर इसको इंस्टॉल कर लेना होता है। अगर नहीं दिख रहा हो तो यहाँ पर आप Search कर सकते हैं सर्टिफाई एम। अभी ऑलरेडी ये इंस्टॉल्ड है इसलिए मुझे इंस्टॉल दिखा रहा है। आपको सर्टिफाई एम लिखना है और इसको इंस्टॉल कर लेना। ध्यान दीजिएगा, जैसे ही आप इसको इंस्टॉल कर लेते हैं तो अभी तक आपके पास ये ऑप्शन नहीं दिखा रहा। जब आपने गूगल फॉर्म में चेक करे होंगे ये ऑप्शन आपको नहीं दिखा रहा होगा। अब ये ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है, आपको सर्टिफाई एम पर क्लिक करना है, राइट। यहाँ पर मैं सर्टिफाई एम पर ओके कर देता हूँ। Welcome to Certify M, click the puzzle icon to get started, then select Certify M. Okay, चलिए जी, सेटिंग्स में जाते हैं, मेक दिस ए क्विज। और हमें ध्यान रखिए जब हम सर्टिफाई को यूज करें, सर्टिफाई एम को, तो हमें इसको ना क्विज के रूप में कन्वर्ट करना होता है। तो ये कहता है कि ग्रेड रिलीज करनी है क्या, इसको हम लेटर कर देते हैं। Missed question, correct question answers, point values, हमें कुछ नहीं दिखानी क्योंकि हम कोई कंपटीशन तो कर ही नहीं रहे हैं, कोई uh, जो है किसी प्रकार का हम सर्टिफिकेशन तो वो uh, जो है एक प्रतियोगिता तो आयोजित कर ही नहीं रहे हैं, राइट। और हमने बाकी के रिस्पॉन्सेज को जो है सेट कर दिया है। चलिए जी, शो लिंक टू, बाकी की सारी चीजें हम सेम छोड़ देते हैं, हमने सिर्फ मेक दिस एक क्विज कर दिया है। चलिए अब हम सेटिंग को चेंज कर चुके हैं, फिर से आते हैं सर्टिफाई एम पर, और आप देखेंगे कि जैसे अब मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा, अब ये कह रहा है welcome to Certify, click this puzzle icon to get started, show control to begin uh, setting up your first exam for easy to follow instruction, please this uh, help for Certify M. क्या हुआ भाई इसमें? Let me check and confirm. Settings पे गए और हमने यहाँ पर जो है रिस्पोंडेंट सेटिंग्स को किसी एक को मैं ऑन कर देता हूँ और डिफाइंड पॉइंट वैल्यूज को वन कर दिया है मैंने। Collect emails when requested, allow editing limit to one response, बाकी की सब चीज़ें सेव है, डिफॉल्ट्स वगैरह बाकी सब ठीक है बिल्कुल। कोई सेव का ऑप्शन तो नहीं आता ना इसमें अब। चलिए, हाँ, अब यहाँ पर मैं एक बार सर्टिफाई एम को वापस लेता हूँ और देखते हैं ये क्या कह रहा है हमसे। यूज इन दिस डॉक्यूमेंट, मैं एक बार इसको अनइंस्टॉल कर देता हूँ और वापस फिर से इंस्टॉल कर लेता हूँ, right. So let me repeat the procedure. मैं क्यूआर कोड जनरेटर इसको भी हटा देता हूँ यहाँ से फिलहाल कुछ देर के लिए, और इसको भी मैं यहाँ से जो है अनइंस्टॉल कर देता हूँ। चलिए जी, चलिए जी, अभी तक मैंने अपना जो है प्रश्न यहाँ पर रेडी कर रखा था। वापस गया मैं एड ऑन्स पर, मेरे सामने कुछ इस प्रकार के डायग्राम आती है और मैं यहाँ पर Search करता हूँ सर्टिफाई एम। मेरे सामने सर्टिफाई एम आया, इंस्टॉल पे क्लिक करता हूँ, ओके करूंगा। ओके करने के बाद ये कहेगा कि आप अपनी मेल आईडी से इसको परमिशन दें। मैं अपनी मेल आईडी से इसको परमिशन दे देता हूं। बस प्रोसेस को हमें दोबारा घुमा देना। बाई चांस कोई चीज अगर ऐसे ही आप उलझ जाते हैं, कोई चीज की दिक्कत आती है, बस यही करना आपको, प्रोसीजर को एक बार वापस रिपीट कर दीजिए। आगे हमारे पास certify M working now, working it's. तो अब क्या करना है, चलते हैं शो कंट्रोल पर। हमने यहां पर क्लिक किया सर्टिफाई एम, सर्टिफाई एम हमने किस पे क्लिक किया, शो कंट्रोल पर। कंट्रोल पर आए हम, ये हमारे सामने इसका कंट्रोल पैनल खुला हुआ है। यहां पर कुछ पर्टिकुलर ये ऑप्शन हमें देगा। चलिए let us get started, start करते हैं। ये कह रहा है कि आप इसको यूज करने के लिए वीडियो देख सकते हैं। हम डायरेक्टली नेक्स्ट करते हैं, मैं आपको बता देता हूं, और इसको एग्री कर देना है आपको। एग्री हो गया हमारे से। चलिए जी, हमने इसके टर्म्स कंडीशंस को ओके कर दिया है। अब ये कहता है, क्योंकि ये जो पर्टिकुलर सर्टिफाई एम यूज किया जाता है, ये किया जाता है कॉम्पिटिशन्स के लिए, क्या क्विज वगैरह के लिए। तो हम तो वैसे क्विज क्विज नहीं कर रहे हैं, तो यहां पर हम पासिंग परसेंटेज को सबसे पहले तो सेट कर देते हैं जीरो पर। पासिंग परसेंटेज को कहां सेट कर देते हैं हम, जीरो पर, राइट। कि हमारे लिए कोई पासिंग परसेंटेज मायने नहीं रखती, सामने वाले ने हमें जवाब दिया है, सर्टिफिकेट पहुंच जाना चाहिए, राइट। तो यहां पर आप चाहें तो सर्टिफिकेशन के लिए कुछ ऑप्शंस को यहां पर आप बेहतर कर सकते हैं। अब देखिए, जिसने हमें Donation नहीं दिया, सर्टिफिकेट तो उसके पास भी पहुंच जाएगा। अब उस सेक्शन को हम कैसे हटाएंगे, थोड़ा सा उसको हम सेट करेंगे वापस। पहले इसको एक बार चेक कर लेते हैं। यहां पर देखिए, आपका स्टेटस जो है वो ऑफ है अभी, इसको आपको यहां से टर्न ऑन करना होता है, राइट।
यहाँ पर सभी सर्टिफिकेट्स के रिकॉर्ड आपको मिल जाते हैं, जो भी सर्टिफिकेट जनरेट हुए उनका सारा रिकॉर्ड्स यहाँ पर आपको मिलता है। पासिंग परसेंटेज आपने ज़ीरो कर दी है। अब यहाँ पर दिखाता है आपको टेम्पलेट, राइट। टेम्पलेट के अंदर आप यहाँ से चेंज टेम्पलेट पर जाकर क्लिक कर सकते हैं और यहाँ से आप डिफरेंट डिफरेंट जो भी सर्टिफिकेशन आपको बेटर लगे उसको आप यहाँ से चूज कर सकते हैं। मैं यहाँ से कोई भी सर्टिफिकेशन जो है चूज कर लेता हूँ। लाइक uh, हम यहाँ से एक कोई भी बेटर सर्टिफिकेशन जो हमें लगे हम उसको चूज कर लेते हैं। चलिए, a personal copy of the template will be saved to your Google Drive. चलिए जी, अब इस सर्टिफिकेट को तो हमने यहाँ पर चूज कर लिया, लेकिन हमें इसको एडिट भी तो करना है। इसके अंदर जो कुछ लिखा हुआ है हम एज it तो नहीं भेज सकते ना उसके पास। ये हमारा डोनर सर्टिफिकेशन होना चाहिए, इस पर हमारी चीजें होनी चाहिए, राइट। तो उसको हम कैसे डिफाइन करेंगे? चलिए, आपको आना है अपनी गूगल वर्कशीट पर। वापस हम यहाँ आएँगे, यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं। देखिए यहाँ पर Google Forms है हमारे पास और स्लाइड्स हैं। आप देखेंगे यहाँ पर जो है अभी नौ बज के ग्यारह मिनट पर एक स्लाइड के अंदर एक ये जुड़ चुका है हमारा शायद सर्टिफाई का रिसेंट प्रेजेंटेशन, राइट। ये एक सर्टिफिकेट यहाँ पर ऑटोमेटिकली ऐड हो चुका होगा। अब इसको करना क्या है, आप इसको अपने हिसाब से एडिट कर लीजिए। कर लें एडिट जल्दी से। यहाँ पर हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं दे रहा है एडिट करने का, सिर्फ फुल नेम को हम एडिट कर पा रहे हैं, इसको एडिट कर पा रहे हैं। चलिए कोई नहीं, मैं जल्दी से जो है लाइक आपको यहाँ पर जो जो भी एडिटिंग करनी होती है ना वो एडिटिंग आप कर सकते हैं। यहाँ से आप गए टाइपिंग पर, सर्टिफिकेट ऑफ एप्रिसिएशन है ना, आप यहाँ पर इसका फॉन्ट्स वगैरह जो भी है वो चेंज कर सकते हैं यहाँ से, राइट। ये इस प्रकार से आप जो है इसका साइज वगैरह जो भी बढ़ाना है आपको वो अपने हिसाब से आप इस पर ऐड ऑन कर सकते हैं। यहाँ पर इतना लिखा हुआ आया, बाकी की चीजें आपको बढ़ानी है। चलिए भाई, सर्टिफिकेट हमें इशू करना है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ सर्टिफिकेट लिखा हुआ था तो I don't think so कि वो उतना बेटर रहेगा। चलिए, सर्टिफिकेट ऑफ अप्रिसिएशन हमें जो करना था हमने यहाँ पर मेंशन कर दिया है। मैं इसका कलर थोड़ा सा मैच कर देता हूँ, इसे डार्क, अभी भी इससे मैच नहीं हुआ। और यस, अब यहाँ से जो है सर्टिफिकेट ऑफ अप्रिसिएशन, कहने का मतलब आप अपना कोई भी डिजाइन जो बनाते हैं सिर्फ आपको यहाँ लेकर आना होता है, राइट। यहाँ पर जो है जो एक फुल नेम दे रहा होता है, देखिए नेम की जो कैटेगरी होती है ये डिपेंड करती है किसके ऊपर, एक पर्टिकुलर चार्ट होता है इसके लिए। Let me show you, हाँ ध्यान दीजिएगा, ये एक पर्टिकुलर चार्ट होता है इसके लिए। फुल नेम का मतलब है full name of the participant from the first question in the form, है ना। जो फॉर्म का पहला क्वेश्चन है, हमारे फॉर्म का पहला क्वेश्चन क्या है, your complete name, है ना। तो यहाँ पर जो भी जवाब होगा वो कहाँ आएगा, हमारे उस यहाँ पर फुल नेम वाला जो ऑप्शन दिया यहाँ पर हमारा वो नाम आएगा, राइट। अब देखिए यहाँ पर एक टाइटल दिया हुआ है, टाइटल किस चीज के लिए यूज होता है अब हम यहाँ देखेंगे। टाइटल का मतलब है title of the Google form. तो क्या मुझे यहाँ पर टाइटल दिखाना है या नहीं दिखाना, ये मेरे ऊपर है कि मुझे इसको अपने हिसाब से जो है कॉन्फ़िगर करना होगा, राइट। मुझे इसको जो है अपने हिसाब से कॉन्फ़िगर करना होगा कि मुझे यहाँ पर इसको टाइटल दिखाना है नहीं दिखाना है, राइट। तो इसको मैं थोड़ा सा अपने हिसाब से कॉन्फ़िगर कर लेता हूँ। हालाँकि मेरे ख्याल से ये चीज बताने की नहीं है, आपको कोई भी गूगल फॉर्म डिजाइन करना है जेपीजी की इमेज के रूप में आप यहाँ पर लेकर आ सकते हैं। आ, ये कंटेंट्स जो होते हैं इनको आपको थोड़ा सा अपने हिसाब से जो है this donation certificate have been awarded to, right. मैं यहाँ पर कुछ इस टाइप से एक बार इसको आपको सिर्फ बताने के उद्देश्य से यहाँ पर आ, हमें परसेंटेज वगैरह कुछ नहीं दिखानी है, राइट। लाइक मान लीजिए हमें यहाँ पर आ, अथॉरिटी, हमने यहाँ पर साइनिंग अथॉरिटी का नाम लिख दिया। यहाँ पर मैं चाहूँ तो कोई सील साइन वगैरह भी एड ऑन कर सकता हूँ। एड ऑन हम कैसे कर सकते हैं, देखिए इंसर्ट पर आएँगे, इमेज पर आएँगे, upload an image from computer, right. मान लीजिए मेरे यहाँ पर कोई सील पड़ी हुई है मेरे पास, लाइक दिस, मुझे अपनी वो मोहर यहाँ पर यूज करनी है, बस जस्ट यही तो है। ये सब सेटिंग्स हैं, ठीक है। आपको जनरली जो है ये सेटिंग्स करनी होती हैं। आपका कोई सील साइन कुछ भी पड़ा हुआ आप उसको यहाँ पर जो है सेट कर दिए, जिससे कि सामने वाले को एक जो है जो है सर्टिफाइड मिल जाएगा, राइट। तो नीचे वाली जो लाइनें हैं इसको अपने हिसाब से आप एड ऑन कर लीजिए, आपने फलाने काम के लिए हमें जो है सपोर्ट किया था, व्हाटएवर जो भी आपको यहाँ पर लिखना है, राइट। आप समझ गए होंगे मेरी बात को कि मैं यहाँ पर क्या बताना चाहता हूँ। मुझे जल्दी से सिर्फ इस क्लास को एंड की ओर लेके जाना है और जो है इसमें आपको जो है एक एक सर्टिफिकेट जनरेट करके दिखाना है for his contribution to our social cause. अब मुझे यहाँ पर उसका कोई Donation अमाउंट वगैरह ऐसा कुछ दिखाने की आवश्यकता तो है ही नहीं, राइट। तो मैंने मान लीजिए सर्टिफिकेट यहाँ पर जो है मैंने सेव किया था, राइट। ध्यान दीजिएगा, मैं यहाँ पर जो है कोई भी सर्टिफिकेट मैंने जो यहाँ पर सेव किया है, अब मुझे क्या करना है, ये जो सर्टिफिकेट है आप देखेंगे यहाँ पर अभी चेंज नहीं हुआ है। ओके, मैं पहले यहाँ पर एक बार जो है इसे सेव कर देता हूँ। सेव का ऑप्शन कहाँ पर है भाई? सेव का ऑप्शन I think so इसमें यही होता है। चलिए मैं एक बार इसको काट देता हूँ और अपने पेज को वापस रिफ्रेश करके देखता हूँ, क्योंकि शायद मैंने अपने पेज को भी रिफ्रेश नहीं किया है यहाँ पर। और यहाँ पर मैं वापस सर्टिफाई एम को चेक करूंगा। Let me check कि मेरा जो सर्टिफिकेट है जैसा मैंने उसको कॉन्फ़िगर किया था वैसा वैसा वो कॉन्फ़िगर हुआ है नहीं हुआ। मेन तो मुझे वहां पर देखना है कि वो मोहर वगैरह आई है नहीं आई हुई है, right. Let me check it, right. चलिए, मैंने जैसे जैसे इसमें चेंज किया था वो लगभग इसमें जो है आ चुके हैं। तो इस टाइप का एक सर्टिफिकेट जनरेट होगा। करना क्या है, यहां पर मैं इसको लगा चुका हूं, राइट। ध्यान रखिएगा, इस गूगल फॉर्म का ये जो एक फीचर होता है कि यहाँ से आप ना हंड्रेड मेल्स डेली जनरेट कर पाते हैं। अब शायद इसकी संख्या घटा दी गई है I think so आज जो है यहाँ पर 58 दिखा रहा है। Email quota reset over twenty four okay मैंने भी कुछ मेल यूज किए थे। तो ये एक डेली का कोटा होता है ट्वेंटी फोर आवर्स का। तो हर ट्वेंटी फोर आवर्स में आप जो है कुछ मेल भेज पाते हैं। यहाँ पर हंड्रेड का कोटा मिलता है आपको। मैंने अपनी बाकी की सारी चीजें सेट कर दी हैं, सर्टिफिकेट को जो है ऑन कर दिया है, राइट। और अब मैं रेडी हूँ एक और टेस्ट के लिए, लेकिन उससे पहले ध्यान दीजिएगा, मैं यहाँ पर परसेंटेज को कर देता हूँ दस, राइट। और थोड़ा सा मैं क्वेश्चन में चेंज करने की कोशिश करता हूँ। कैसे? क्योंकि जिस व्यक्ति ने मुझे Donation नहीं दिया है तो मैं उसको सर्टिफिकेशन क्यों दूँगा, राइट? ऑब्वियस सी चीज है। तो यहाँ पर आ, मैं आंसर की में पॉइंट्स अरेंज कर देता हूँ। इसका राइट आंसर हो गया है ये, और मैं यहाँ पर इस इसको जो है पॉइंट दे देता हूँ दस, राइट। यहाँ पर मैंने इस पर्टिकुलर को दे दिया है फाइव पॉइंट्स। चलिए जी, डन। जैसे ही कोई आ, क्या किया मैंने यहाँ पर, आंसर की को मैंने सेट किया है यस पर, और पॉइंट्स मैंने यहाँ पर दे दिए हैं फाइव पॉइंट्स। चलिए ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। सेक्शन टू पर चलते हैं। मैं इसमें भी कुछ पॉइंट सेट कर देता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर कोई भी सेक्शन जो है, जो भी सही हो, राइट, मैं किसी को भी एक को सही बताकर आंसर की मैं किसी भी एक को सही बताकर मैं यहाँ पर जो है दस पॉइंट और ऐड कर देता हूँ, राइट। पाँच पॉइंट मैं वहाँ ऐड कर चुका हूँ, दस पॉइंट मैं यहाँ ऐड कर चुका हूँ, राइट। अब पंद्रह पॉइंट तक मैंने इसको रेडी कर दिया है। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैंने पासिंग परसेंटेज क्या लिखा है, दस परसेंट, राइट। अब ऑब्वियस सी बात है, मुझे सर्टिफिकेट किसको नहीं देना है, जो Donation ना दे। अब Donation ना देने वाले को कितने नंबर मिलते हैं, चेक कर लेते हैं एक बार। अगर यहाँ पर कोई व्यक्ति नो कहता है तो उसको पाँच मार्क्स भी नहीं मिले, राइट। यहाँ पर अगर कोई यस कहता है तो दस मार्क मिलेंगे, नो कहता है तो कोई मार्क नहीं मिल रहा, और उसके बाद वो फाइनल पे चला जाएगा। यस, सेटिंग ओके हो गई, राइट। अब मैं एक काम करता हूँ, इसका एक डेमो जल्दी से करके देखता हूँ।
Let me check, testing six, no किया, नेक्स्ट किया, thank you for your response and we are waiting for this. यहां तक ओके है, नो वाले को कुछ नहीं मिला, ओके है बिल्कुल। चलिए जी सबमिट कर देते हैं। Thank you for your donation, when you donate we are dedicated. ये लास्ट में हमें जरूर लेकर जाएगा। ओके चलिए जी, ये लास्ट मैसेज पर हमें लेकर जा रहा है बार बार। बैक करते हैं। हालांकि, अ, जो व्यक्ति नो कर जाता है, मान लीजिए मैं यहाँ पर, अ, टेस्टिंग सिक्स कर रहा हूं और जैसे ही मैं नो करूंगा, नेक्स्ट करता हूं, नो करता हूं, तो ऑब्वियस सी बात है कि मुझे बताएगा भाई thank you for your response, we are still waiting for you. ठीक है, चलिए इसके एडिट रिस्पॉन्स को भी हम चेंज करेंगे। अब एक बार हम, अ, सेकंड वाला ट्राई करते हैं। मैं यहाँ पर यस करता हूं, नेक्स्ट करते हैं, एक सर्टिफिकेट जनरेट करके देखते हैं जल्दी से। The NGO Guru at the rate Gmail dot com और थ्रू वायर ट्रांसफर, नेक्स्ट। यहाँ पर मैं एक फाइल ऐड कर देता हूँ, लाइक एनी, मैंने कोई भी फाइल ऐड कर देता हूँ यहाँ पर मैं, हम्म, this one. चलिए जी सबमिट किया। अब देखते हैं कि ये कह रहा है कि जी आपके पास अब मेल चला गया है, चेक करें। Certification is now turn on for your form. Okay, response yes, your certificate is here, your donate now to support a cause. मैं यहां पर गया, इसने मुझे बताया कि मेरा सर्टिफिकेट आईडी ये है। देखिए इसने ऑटोमेटिकली एक सर्टिफिकेट आईडी जनरेट कर दी, एक सर्टिफिकेट मेरे लिए अटैच कर दिया। मैं एक बार जल्दी से इसको खोल के देखता हूं। मैंने जो नाम फिल किया था वो नाम आ गया यहाँ पर, से यस और नो। तो आप अपना कोई भी डोनर सर्टिफिकेट बनाकर यहां पर जो है अटैच कर सकते हैं। ये डिजाइन हमने हालांकि, आ, सर्टिफाई से उठाया था, तो इसलिए यहाँ पर उनका मार्का जरूर आएगा, made for free with Certify'em। आप अपना कोई भी जो डिजाइन है अपने लोगो वगैरह के साथ बनाकर यहाँ पर जो अपलोड कर सकते हैं और डायरेक्टली आपके डोनर से इसी गूगल फॉर्म के माध्यम से Donation भी ले सकते हैं। Donation लेते हुए डायरेक्टली उसको जो है आप सर्टिफाई भी कर सकते हैं। ये उसका एक, आ, जीवंत उदाहरण मैंने आपको यहाँ पर live करके दिखाया। ये होती है कुछ टैक्टिक्स, कुछ ट्रिक्स जिनके माध्यम से आप ऑनलाइन फंडरेजिंग कर पाते हैं। जस्ट अब आपको करना क्या है, ध्यान दीजिएगा, अब आपको करना क्या है।
जो भी आप चलाते हैं, एनी how, आपका फेसबुक, आपका गूगल, जो भी आप चलाते हैं, आपको एक सर्टिफिकेट की कॉपी जो मास्टर कॉपी होती है उसे आपको शेयर करना है। कैसे? Let me show you, let me show you, right. मैंने यहां पर एक जो सर्टिफिकेशन है उसको मैंने यहां पर अटैच किया लाइक this, है ना, और यहां पर मेंशन कर दिया गेट ए डोनर सर्टिफिकेशन और मुझे अपने मैसेज को कैसे अट्रैक्टिव बनाना है वो मुझे आना चाहिए, राइट। वो आपकी अपनी अपनी लिखने की कला होती है, राइट। तो आपको पास अपनी एक कला होनी चाहिए कि मैं अपने मैसेज को, अ, जो है अट्रैक्टिव कैसे बनाऊं, उसको जो है ऐसा कैसे बनाऊं कि वो रिस्पॉन्सिव लगे, लोग उस पर ज्यादा से ज्यादा रिस्पॉन्स करें। तो उसके लिए आपको कुछ अपने ट्रिक्स और टैक्टिक्स यूज करनी होती हैं। तो मुझे जो यहाँ पर लगता है मैं उन सभी इमेजेस को ले लेता हूं जिसकी मुझे जरूरत पड़ने वाली है, राइट। एक ग्रेट या एक, अ, एक dynamic donor certificate is waiting for you, right? Support a cause and get certified, right? Click on the link below to support a cause या support our cause. और यहां पर मैंने क्या डाल दिया, वो लिंक जो मेरे पास कहाँ है, मैंने अभी फॉर्म के रूप में जिसको रेडी किया है, यहां से ध्यान दीजिएगा ये लिंक हमें कैसे लेना होता है। सेंड पर गए, यहां पर लिंक का ऑप्शन है, हालांकि ये बहुत लंबा लिंक होता है, इसको आपको थोड़ा सा शॉर्ट कर देना है। शॉर्ट एंड यूआरएल पर क्लिक करेंगे, आपका जो है लिंक जो है आपका कॉपी हो गया, शॉर्ट हो गया, और डाल देना है अपनी किसी भी पोस्ट में आपके आईडी कार्ड के साथ। अगर आप आईडी कार्ड देना चाह रहे हैं तो आप आईडी कार्ड दे सकते हैं। देखिए आपके हाथ में है कि आप यहां से सर्टिफिकेट देंगे, आईडी कार्ड देंगे, ये सब कुछ आपके अपने हाथ में है। आप जिस चीज को चाहें उस चीज को वहां लगा सकते हैं, राइट। तो सिर्फ आपको जरूरत होगी इस कोड की, राइट। ये कोड क्या है, आप गूगल Search करेंगे और वहां पर लिखेंगे merge tags for Google form और ये शीट आपको जो है मिल जाती है। और नहीं तो मैं आपकी जो चैट विंडो है इसके अंदर भी इस शीट को शेयर कर देता हूं। अब करना क्या है, लाइक हमने उस व्यक्ति से तीसरे नंबर पर, यानी कि नाम के बाद उससे हमने उसकी फोटो मांगी थी, हम उसको आईडी कार्ड प्रोवाइड कर रहे हैं, डायरेक्टली डोनर कार्ड प्रोवाइड कर रहे हैं, है ना। तो हमने उससे नाम के बाद उससे फोटो मांगी हुई है, तो नाम के बाद वाला सेक्शन कौन सा है, the first optional other identifier which follows the full name, यानी कि फुल नेम के बाद जो जानकारी आपने मांगी है वो जहां भी आपको लेके आनी है उसके लिए आपको ये लिखना है अदर आइडेंटिफायर। तो आपको जहां फोटो लगानी है वहां अदर आइडेंटिफायर का कोड लगा दीजिए, आपकी इमेज आ गई, राइट। तो इसमें बकायदा सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं कि कहां से आपको इमेज लेनी है, कहां से आपको क्या चीजें देनी है, तो वो सारी चीजें आप आसानी से देख सकते हैं। Date, month, points, certificate, right, QR code, जो भी कुछ आपको पहुंचाना है, जो भी कुछ आपको उसमें इशू करना है, वो सारी चीजें आप यहां से कोड्स के माध्यम से प्रोवाइड कर पाएंगे। यानी कि ऑनलाइन रूप से आप अपने व्यूअर से, आपकी जो सपोर्टर्स हैं, आपके वॉलेंटियर्स हैं, उनसे आप Online Donation भी ले पाएंगे और ऑनलाइन रूप से ही आप उनको जो है सर्टिफाई कर पाएंगे। ये एक यूनिक प्रोसेस है फंडरेजिंग का, जो कि आने वाले जो P to P fundraising concept है उसमें भी बहुत काम का रहेगा आपके लिए। उम्मीद करता हूं आज की जो जानकारी आपको मिली है ये काफी बेहतर हुई होगी। इंटरनल ट्रेनिंग क्लासेस में इसी प्रकार की जो टैक्टिक्स और ट्रिक्स रहेंगी फंडरेजिंग की, हम उनको लगातार आपके साथ शेयर करते रहेंगे। उम्मीद करूंगा कि आप इन जानकारियों का लाभ उठाते रहेंगे और अपने लिए विशेष रूप से इस प्रकार की फंडरेजिंग Ideas को लगातार इंप्लीमेंटेशन में लेकर आएंगे।